नमस्कार, ओम शांति। आपका स्वागत है आपके ही यूट्यूब चैनल पर, जहाँ पर आज हम फिर से परमपिता परमात्मा के द्वारा किए हुए वरदान को हम समझेंगे और इसका विस्तार करेंगे। तो देखिए, परमात्मा आज हमें सिखाना क्या चाहते हैं। बाबा कहते हैं, कम समय में संपूर्णता की श्रेष्ठ मंजिल को प्राप्त करने वाले डबल लाइट भवा। कुछ बच्चे होते हैं जो कि क्लास टू से सीधा क्लास थ्री में या फोर में जंप कर लेते हैं, कम समय में ही आगे बढ़ जाते हैं। तो उसी तरीके से परमात्मा भी हमें कहते हैं, हमें विधि बताते हैं कि हम कैसे अपने आध्यात्मिक जीवन में हम आगे बढ़ें। तो कम समय में संपूर्णता की श्रेष्ठ मंजिल को प्राप्त करने वाले डबल लाइट भवा। अभी डबल लाइट क्या हो गया? एक तो मैं आत्मा लाइट हूँ, प्रकाश हूँ। अगर मैं अपने आप को आत्मा समझ करके हर कर्म करूँ, हर बोल, हर सोच करूँ, तो मेरे ऊपर बोझ नहीं बढ़ेगा कर्मों का, विकर्मों का, पाप कर्मों का। और सेकंड लाइट क्या हो गया? जो भी मेरे कार्य हैं, कर्तव्य हैं, वो परमात्मा के ऊपर, परमात्मा भी प्रकाश बिंदु है, ज्योति जैसे पीछे दिखाया गया यहाँ पर, वो भी एक ज्योति है, प्रकाश है। तो परमात्मा सेकंड लाइट होगी, उनके ऊपर सब कुछ छोड़ दें कि प्रभु आप मेरे जीवन को चलाओ, आप ही मुझे गाइड करो। मैंने अपनी बुद्धि इस्तेमाल करके पाप करते आई हूँ मैं आत्मा, और अब मेरे को अपनी बुद्धि इस्तेमाल नहीं करनी, मैं आपके अनुसार अपने जीवन को व्यतीत करूँ। उसको कहते हैं डबल लाइट। विस्तार में लेके चलें। डबल लाइट स्थिति तीव्र गति के पुरुषार्थ की निशानी है। जो आत्मा डबल लाइट रह पाती हैं, मतलब कि जो आत्माएँ आत्मा अभिमानी रह पाती हैं, सोल कॉन्शियस रह पाती हैं और परमात्मा के ऊपर सब कुछ छोड़ देती हैं, वो हल्की रहती हैं और वो फास्ट बहुत आगे फटाफट RAJYOGA MEDITATION में अपने आध्यात्मिक जीवन में आगे बढ़ती हैं। उसे किसी भी प्रकार का बोझ अनुभव नहीं होगा, चाहे प्रकृति द्वारा, प्रकृति मतलब कि शरीर के द्वारा व्याधियाँ आ सकती हैं, बीमारियाँ आ सकती हैं, या व्यक्तियों द्वारा किसी ने कुछ कह दिया, किसी ने आपकी बात नहीं मानी, किसी ने कटु वचन कह दिए, किसी ने आपके आइडियाज़ को, आपके प्लान्स को नहीं अप्रूव किया, तो वो क्या व्यक्तियों द्वारा क्या आता है, विघ्न आता है। कोई भी परिस्थिति आए, लेकिन हर परिस्थिति स्वस्थिति के आगे, स्वस्थिति कैसी है, डबल लाइट है। मैं आत्मा हूँ, सोल कॉन्शियस होकर के, आत्मा अभिमानी होकर के, हर ड्रामा के राज को पहचान करके हम आगे सोच लेके चल रहे हैं, एक्ट कर रहे हैं, उसके ऊपर कर्म कर रहे हैं, तो हम हल्के रहते हैं, हम पाप कर्म नहीं करते हैं। एक वो लाइट और दूसरा परमात्मा के ऊपर छोड़ दिया, मेरी बात नहीं मानी तो क्या हो गया, परमात्मा जानते हैं मेरे लिए बेटर क्या है, सबसे अच्छा क्या है मेरे लिए, मेरे लिए किस सिचुएशन में क्या चीज़ अच्छी है, कौन सा कर्तव्य, कौन सा कदम लेना मेरे लिए ठीक है। अगर वो नहीं हुआ, किसी ने नहीं माना, उसमें भी मेरा कल्याण होगा। ये सोच करके वो डबल लाइट रहते हैं, मन से भी लाइट रहते हैं और साथ ही साथ स्वभाव संस्कार से भी लाइट रहते हैं, हल्के रहते हैं मन में। तो परमात्मा कहते हैं, आए, कोई भी परिस्थिति आए, लेकिन हर परिस्थिति स्वस्थिति के आगे कुछ भी अनुभव नहीं होगी। उनकी अंदर मन की स्थिति इतनी ऊंची होती है कि कोई परिस्थिति आए, कोई व्यक्ति आ जाए, कुछ कहते हैं, उनको कोई असर नहीं पड़ता। डबल लाइट अर्थात ऊंचा रहने से किसी भी प्रकार का प्रभाव प्रभावित नहीं कर सकता। आपको कोई आकर के आकर्षित करना कोशिश करे, कोई अगर आपको लोभ में खींचने की कोशिश करे, कोई आपको अहंकार जताने की कोशिश करे, कोई आपकी बहुत महिमा करके आपको बहुत ऊंचा सोचने की ऊपर निर्भर कर दे कि मैं तो बहुत महान हूँ, मैं तो ग्रेट हूँ, मैं ये हूँ वो हूँ, तो परमात्मा कहते हैं अगर ऐसे व्यक्ति आते हैं, कोई सिचुएशन आती है, तो आप ना अहंकार में आएंगे, ना आप लोभ में आएंगे, ना आपको किसी से ईर्ष्या होगी, ना आपको किसी से घृणा होगी, तो आप सदा एक समान स्थिति में रह पाएंगे। लेकिन उसके लिए क्या डबल लाइट कैसे रहना वो सीखना ज़रूरी है। नीचे की बातों से, नीचे की बातें मतलब दुनियावी बातों से, इधर उधर की बातों से, उसने क्या किया, उसने क्या कहा, कह दिया, उसने क्यों कह दिया ऐसे, ये सब जो नीचे की बातें हैं, छोटी छोटी बातें हैं। नीचे के वायुमंडल से, नीचे का वायुमंडल क्या होता है, आप किसी जगह पे जाते हैं, वहाँ पे सारे लोग एक दूसरे के बारे में गॉसिप कर रहे होते हैं, वो इधर उधर की बातें कर रहे होते हैं, उसमें कोई, उसमें कोई, कोई वैल्यू नहीं होती, उसमें कोई वेट नहीं होता, उसमें कुछ पवित्रता नहीं होती है, तो वायुमंडल खराब होता है। तो नीचे की बातों से, नीचे के वायुमंडल से ऊपर रहने से कम समय में संपूर्ण बनने की श्रेष्ठ मंजिल को प्राप्त कर लेंगे। संपूर्ण किसकी आंखों में? परमात्मा की आंखों में। तो परमात्मा को वही बच्चे पसंद हैं जो कि छोटी-छोटी बातों में फंसते नहीं हैं, वो सदा फरिश्ते के जैसे डबल लाइट होकर के, हल्के होकर के जीवन में आगे बढ़ते रहते हैं, रुक नहीं जाते हैं कि अरे ये क्यों हो गया, अरे ऐसे कैसे हो गया, उसने ये क्या कर दिया। वो अपने पाप कर्मों से उलझते नहीं हैं, हल्के रहते हैं, इसलिए वो पाप कर्म भी नहीं करते हैं। अब ये डबल लाइट कैसे रहा जाए? मैं आत्मा प्रकाश लाइट, आप भी आत्मा प्रकाश लाइट हैं, और परमात्मा के ऊपर सारी चीज़ें कैसे छोड़ें जो कि प्रकाश लाइट है, ऊर्जा है, तो उसको सीखने के लिए Brahma Kumari इस गॉडली स्पिरिचुअल यूनिवर्सिटी में जाकर के आप निःशुल्क इस विद्या को लीजिए और अपने जीवन को हल्का बनाएं, साथ ही साथ अपने परिवार को भी हल्का बनाएं। इसी के साथ में शुभ रात्रि, ओम शांति।